नमस्कार आप देखरें न्यूजबल इंडिया और आपके साथ मैहू काज ओनराइन खबरों की शिर्वाद बड़ी जानकारी से करेंगे कर नौस से स्वक्त की बड़ी खबर मिल रही है जौमस सबाय MLC की शिकानों पर बड़ी शाप इमारी देखने के लिए रही है आकर विभाग ने कन्नाच कानपूर समेख कई शिकानों पर शाप इमारे हैं अखलेश यादब के काफी करीबी हैं पुष्पराज जैन ये बड़ी जानकारी स्वक्त की हाद्रस में पेक्ट्री मुंबाई कानपूर में दफ्तर इन सभी जुगाँ पर शाप इमारी लगातार की जा रही है ठारा कंपनियों से पंपी जैन जुड़े हुए है ये बड़ी खबर इस वक्ति इंकम टेक्स विभाग की टीम ने यूपी में समाजवादी पार्टी के मलसी पुष्पराज जैन की चिकानों पर शाप इमारी की है आएकर विभाग ने कनाच कानपूर समेथ कहीं चिकानों पर शाप इमारे है बताए ज़ाता है कि पुष्परा समाजवादी पार्टी के आदिया शकले श्यादफ के काफी करीबी है और हाली में समाजवादी इत्र लाउंच किया था तो आईए आपको बताते हैं कि आखिर इत्र कारोबारी पुष्परा जैन कौन है जिनके घर में आयकर विबाद में चौप इमारी की है तो ऐसे में जान लेना जरूरी है पुष्परा जैन स्पी से मलसी है पुष्परा जैन को 2016 में एक्टाव फरुखाबास समाजवादी पार्टी से मलसी चुड़ा गया था पुष्परा जैन का इतर का बड़ा कारोबार 12 से ज्यादा देशों में फैला हुआ है ये बड़ी जो बाती हैं वो हम आपको बता रहे हैं 2016 में उनके चुनावी हलपनामे की अनुसार पुष्परा जैन और उनके परिवार के पास बड़ा जाता है कि पुष्परा समाजवादी पार्ठी के आदिश अकलीष श्यादव के काफी करीबी हैं तो उन्होंने समाजवादी इतर लांच किया था जिसका जिक्र प्रेस कोंफरिंस में अकलीष श्यादव ने किया और कहा कि ये तर जो है पूरे प्रदेश को महकाएगा बारा बंकी में राज के पक्षी पर पुलिस कितना गंभीर है ये तो एक वारल वीडियो से साफ हो रहा है जिले के असंद्रा थानाश्यत्र के सिद्बॉर कस्वे में पुर्फ चेर्मेन हकीम अली बार्शा के बेटे ने राज के पक्षी सारस का शिकार किया और घाल पक्षी को अपने साथ नाओ मिलेकर चरे गए वहाँ पर मौझूदा एक शक्स ने मामले का विडियो बना लिया और सोशल मीडिया पर वारली कर दिया वहीं मामले पुलिस के तरफ से कोई कारवाई ना किये जाने पर लोग आकरोश में है पर एक वीडियो तेजी के साथ वारल हो रहा है राजके पक्षी सारस को पकड़ते हुए ये नजर आ रहे हैं और शक्स को लेकर तमाम जो बाते हैं वो सोशल मीडिया पर देखी जा रहे हैं काफी आकरोशित यहां की जनता नजर आ रही है और रहया की अच्छलदा थाना श्रेत में प्रेमी पिमका ने ट्रेन के आगे को उद कर खुदकुशी कर ली है जिसके बाद स्थानी लोगों ने मामले के सूशना पुलिस को दी वही मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्मार्टम के लिए भेज दिया और गटना की जानकारी परिजनों को दे दी है वहीं गटना की जानकारी मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया फिलाल पुलिस मामले की चानवीन में जुटी हुई है और एया का एक पूरा मामला जहाँ पर प्रेमीर युगल ने खुदकुशी कर ली जिससे परिजनों में कोहरा मच गया है और एया की तस्वीरे आप देख रहे हैं हरकी वजह साफ नहीं हो पाई है कि क्या वजहती इसकी बीचे लेकिन बताय जा रहा है कि प्रेमीर प्रेमीर का ने ट्रेन के आगे खूद कर खुदकुशी कर ली जिसके बाद स्थानी लोगों ने मामले की सुचना पुलिस को दी वहीं मौकें पर पहुंचे पुलिस से शब को कबज में लेकर पोस्मार्टम के लिए पेज दिया और घटना की जानकारी परिजनों को दे दी है वहीं घटना की जानकारी मिलते ही परिजनों में कोरा मजगया फिलहाल पुलिस मामले की चानवीन में जुट गई है जालोन में अपना दल एसके प्रदेश अध्यक्ष जालोन पहुँचे जहां पर उन्होंने आने वाले विधानसवा चुनाप को लेकर एक गेस्ट पार्टी के पदादिकारी के साथ बैठा की बैठे के दरान उन्होंने कारकरताओं को पार्टी को मजबूत करने का मुल्मंत्र दिया वह उन्होंने बताए कि आने वाले चुनाप को लेकर अर्देश के कई पार्टिया यूपी में बड़ी बड़ी जन सभाय कर रही है और अपने कारकरताओं में जोश भर रही है अपना दल वीजोपी के सयोगी पार्टी है वर्टमानमिस पार्टी के कई मंत्री विधायक और अबेलसी हैं हम उत्रप्रदेश चुनाव को लेकर पूरी तयारी कर रहे हैं और यूपी की कई सीटों पर चुनाव लड़ेंगे पार्टी की पूरी तयारी लगातार जन्संपर्क कर रहे हैं तो जलान पहुंचे प्रदेश अध्याक्ष प्रदाधिकारियों के साथ एक खास चर्चा की है चर्चा के दौरान में साबतोर पर काया है कि हम पूरी तरह से चुनाव लड़ने के लिए तयार हैं दरसल जलान में अपना दल S.K. प्रदेश अध्याक्ष पहुंचे जहां पर उन्होंने आने वाले वधानसवर चुनाव को लेकर एक गेस पार्टी के बदाधी कारे के साथ बैटक की है बैटक के दुरानोंने ने कारेकरताओं को पार्टी को मजबूत करने का एक मूल मंत्र दिया उन्होंने बताये कि आने वाले चुनाव को लेकर देश के कई पार्टिया यूपी में बड़ी बड़ी ज़द सभाय कर रही हैं अपने दल बीजूपी की सयोगी पार्टी है वर्तमान विस पार्टी के कई मंत्री विधायक और MLC है उत्तप्रदिश चुनाव को लेकर पूरी तयारियां वो कर रही है और यूपी की कई सीटों पर चुनाव लड़ेंगे वो पार्टी के विधाधिकारी लगातार उनसे जम संपर्क बनाए हुए है हमारी पार्टी पार्टी के सायोगी पार्टी है नोविधायक है MLC भी है हम भी बड़े पहमाने पर तयार रहे हैं और अच्छी खासी सीटों पर हम चुनाव लड़ने वाले हैं